हाय एवरीवन, सभी का welcome है Y T your English tutor पे। एक स्पेशल क्लास का मैंने आपसे प्रॉमिस किया था, आज उस प्रॉमिस को, वादे को पूरा करेंगे। तीन से चार सालों में पढ़ाने के दौरान यूट्यूब पे जिस सवाल को मैंने सबसे ज़्यादा सुना है ना आपसे, वो सवाल ये है कि सर क्या एडिटोरियल पढ़ करके या सिर्फ एडिटोरियल पढ़ करके मेरा इंग्लिश का सिलेबस कवर हो जाएगा या नहीं होगा? और इस सवाल का ऑनेस्ट आंसर यही है कि नहीं होगा। चाहे इस क्लास से एडिटोरियल पढ़ो या किसी और टीचर के किसी और चैनल की क्लास से एडिटोरियल को कवर करो, सिर्फ एडिटोरियल पढ़ने से आपके एग्जाम की इंग्लिश को आप कवर नहीं कर सकते हैं। और जब भी मैं इस सवाल का जवाब आपको देता हूँ ना कमेंट सेक्शन में, हमेशा मेरे दिमाग में चीज़ चलती थी कि यार कुछ ऐसी सीरीज़ बनाई जाए जिस सीरीज़ को देख करके ही आप अपना पूरा सिलेबस कवर कर लें। उसमें ना अलग से Grammar हो, ना अलग से Vocab हो, ना अलग से Comprehension हो, सब कुछ उस सीरीज़ के अंदर हो और उसका लेवल ऐसा हो कि level by level, step by step तीन से चार महीने में आप अपने एग्ज़ाम को ढंग से कवर कर सकें सिलेबस को। कोई भी बच्चा चार महीने में तैयार होकर के एसएससी, बैंक, रेलवेज, डिफेंस किसी भी एग्ज़ाम को अप्रोच करे। तो इसी सीरीज़ को शुरू कर रहे हैं आपके साथ। दस पार्ट की ये सीरीज़ है, आज क्लास नंबर एक है। अगर आपको अच्छी लगेगी, समझ आएगी, तो दस पार्ट के बाद इसको कंटिन्यू करेंगे तीन महीने तक, यानी हंड्रेड पार्ट्स। अगर समझ में नहीं आएगी तो दस पार्ट्स के बाद में ये पेड वाले मेंबर्स जो अपने समझ गए ना कोर्सेज में है, उनके लिए सीरीज़ को आगे कंटिन्यू करेंगे। यूट्यूब पे अगर नहीं चलेगी तो यूट्यूब पे नहीं चलाएँगे। चलिए इस सीरीज़ में क्या होगा जी, छोटा सा आर्टिकल है, दस सेंटेंसेज हैं इसमें, बिल्कुल एग्जाम लेवल का है, एग्जाम से भी एक लेवल ऊपर का। और इसमें आपको मिलेंगे ढेर सारे कॉन्सेप्ट्स, ढेर सारी Grammar, ढेर सारी Vocab. और लास्ट में, इसी क्लास के लास्ट में जो क्विज होगा उसको अपने लाइव सॉल्व करेंगे ड्यूरिंग the class, है ना। इसी क्लास के ऊपर जो कॉन्सेप्ट सीखोगे सारे कॉन्सेप्ट इस क्विज में आ जाएँगे। चलिए होपफुली क्लास आपको पसंद आएगी, समझ में आएगी। एक लाइक और एक शेयर बनता है, ज़रूर से देना ताकि इस क्लास को कंटिन्यू कर पाऊँ। आइए क्लास को शुरू करते हैं। Alright, little package big surprises, छोटा Packet बड़ा Dhamaka. देखो एक आर्टिकल दिया गया है, thoroughly review the provided article and select the most appropriate choices as responses to the following questions. अच्छे से रिव्यू करना है, थोरोली देखना है इस दिए गए आर्टिकल को, प्रोवाइडेड आर्टिकल को, और सिलेक्ट करना है सबसे अच्छी अप्रोप्रिएट चॉइसेस को या विकल्पों को, ऑल्टरनेटिव्स को अपने जवाब या रिस्पॉन्स के तौर पे दिए गए क्वेश्चंस के लिए। क्वेश्चंस क्लास के लास्ट में है, टेलीग्राम से इसको डाउनलोड कर लेना पीडीएफ को, है ना। टेलीग्राम ग्रुप पे जाओ, टेलीग्राम पे, और इस ग्रुप को ज्वाइन कर लो। सुबह सात बजे आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी इस क्लास की। चलिए शुरू करें आर्टिकल को।
ऑलराइट, कह रहा है जी for Mahatma Gandhi the true source of our rights lay in our duties. Sentence में एक एरर है, ढूंढ के बताओ। महात्मा गांधी के लिए, फॉर महात्मा गांधी, जो सबसे पक्का सोर्स है, स्रोत है, और किसका? हमारे अधिकारों का, वो बिछा हुआ है, ले किया हुआ है हमारी ड्यूटीज़ में, हमारी जिम्मेदारियों में। जिम्मेदारी से ही अधिकार निकलता है। अगर जिम्मेदारी पूरी नहीं करते हो तो अधिकार पे भी कोई अधिकार नहीं है। सोर्स यानी ट्रू सोर्स आपका सब्जेक्ट है ग्रीन कलर में, ले इसकी, ले इसकी वर्ब है। सेंटेंस में एरर समझ में आई? एम बड़ा किया हुआ है महात्मा का, देख पा रहे हो नहीं देख पा रहे हो? चलो एम बड़ा ही होगा, कोई दिक्कत नहीं है। एरर है यहाँ पे। देखिए जी, एरर ये है कि लाई जो वर्ब है, लाई का मतलब होता है बिछा हुआ होना या पड़ा हुआ होना। जैसे आप सोफे पे पड़े हैं, या अखबार जो है टेबल पे पड़ा है, या हमारे अधिकार जो हैं हमारी ड्यूटीज़ के नीचे पड़े हैं, समझ पा रहे हैं, बिछे हुए हैं, लिखे जो है पड़े हुए हैं। तो लाई वर्ब से किसी चीज़ के बिछे या पड़े होने की बात करते हैं, और इसकी सेकंड फॉर्म होती है ले, थर्ड फॉर्म होती है लेन। तो अगर हमारे अधिकार हमारे कर्तव्यों के नीचे बिछे हुए हैं या पड़े हुए हैं, छिपे हुए हैं, तो वो लाई करेंगे ना कि ले करेंगे। वर्ब की सेकंड फॉर्म लगा दी तो इसका मतलब है ये काम पास्ट में हुआ था, ऐसा तो नहीं है, ये काम तो प्रेजेंट में हो रहा है। भाई महात्मा गांधी के लिए हमारे अधिकार जो हैं आज भी हमारे कर्तव्यों में हैं, मतलब उस वक्त नहीं थे गांधी जी के वक्त में, आज भी हैं। तो ये एक ऐसा समझ लो प्रोवर्ब है या किसी की कही हुई बात है जो उसने एक यूनिवर्सल ट्रूथ की तरह बोली है, तो इसलिए इसको अपने को प्रेजेंट में लिखना चाहिए। और राइट्स के लिए, राइट्स के लिए वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल करना चाहिए, जो कि यहाँ हो जाएगी लाई। ठीक है, तो lie in our, in our duties. वैसे तो ये कॉन्सेप्ट और लंबा है, देखें आगे आएगा तो मैं आपको पूरा करवा दूंगा, क्योंकि एक और वर्ब भी होती है ले, एक और वर्ब भी होती है ले, जिसकी फर्स्ट फॉर्म होती है ले, जो है ले, फर्स्ट फॉर्म होती है ले, दूसरी फॉर्म होती है लेट, और थर्ड फॉर्म भी होती है लेट। ठीक है, उससे इसको कंफ्यूज नहीं करना है, अभी वो कॉन्सेप्ट आया नहीं है, आगे आएगा तो उस कॉन्सेप्ट को आपको अलग से समझाऊंगा। चलो कह रहे जी फिर दिक्कत क्या है? The difficulty however was to understand what our duties are. कह रहे लेकिन जो डिफ़िकल्टी है हालांकि वो ये थी कि अंडरस्टैंड कैसे करें हमारी ड्यूटीज़ क्या हैं, हमारे फ़र्ज क्या हैं। डिफ़िकल्टीज़ की वर्ब है वॉज, ड्यूटीज़ की वर्ब है आर। रिलेटिव प्रोनाउन what का इस्तेमाल किया गया है यहाँ पे। अपने आप से सवाल पूछो, अगर इस व्हाट की जगह पे मैं आपसे विच लगा के इस सेंटेंस को दूं तो आप कैसे पहचानोगे कि एग्जामिनर आपकी फिरकी ले रहा है? या मैं इसकी जगह पे दैट नाम का रिलेटिव प्रोनाउन लगा दूं, या मैं इसकी जगह पे हु नाम का रिलेटिव प्रोनाउन लगा दूं। क्या ऐसी ज़रूरत आन पड़ी सेंटेंस में कि what ही लगाना था, which that who का कोई काम नहीं है? जब ये सवाल खुद से पूछोगे ना तो अपने आप अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी, और जिस बच्चे को सवाल का जवाब नहीं मिल रहा उसको अपने कॉन्सेप्ट समझाएंगे। ठीक है, थोड़ा फ्लो बना लो, यहाँ तक पूरा करो, फिर इस कॉन्सेप्ट को करवाता हूँ। व्हाट यहाँ पे क्यों लगा। कह रहे the five जजेस of the Supreme Court of India who have decisively ruled against recognizing a fundamental right of persons of the same sex to marry each other have redefined, redefined the scope of the duties of SC judge. कह रहे जी जो फाइव जजेस हैं, और किसके? सुप्रीम कोर्ट के, और किसके? सुप्रीम कोर्ट इंडिया के। कह रहे कि जिन्होंने डिसाइसिवली रूल किया है, जजेस जब भी रूल करते हैं तो इस वर्ड का मतलब हो जाता है एक फैसला या डिसीजन देना। ठीक है, और डिसाइसिवली मतलब निर्णायक तौर पे, फाइनली, अल्टीमेटली। ऐसा कोई डिसीजन नहीं दिया जिसमें कुछ कंफ्यूजन हो, दो जज कुछ और कह रहे हो, तीन कुछ और कह रहे हो, है ना। डिसाइसिवली रूल किया है इन्होंने, पूरे जो है फाइनल और निर्णायक तरीके से इन्होंने अपना फैसला रखा है। तो कह रहा है जी इन्होंने डिसाइसिवली एडवर्ब लगा के जो रूल किया है या ये रूल कर चुके हैं, और किस किस चीज़ के खिलाफ, रिकॉग्नाइज करने के खिलाफ, पहचानने के खिलाफ, है ना, या एक्नॉलेज करने के खिलाफ, हमारे एक मूलभूत अधिकार को, फंडामेंटल राइट को, जो है लोगों का सेम सेक्स के एक ही लिंग के, कि वो एक दूसरे को मैरी कर सकें। तो ऐसा कोई फंडामेंटल अधिकार आपको नहीं है, अगर आप लेस्बियन या गे हैं तो अपने प्रेमी या प्रेमिका से आप शादी कर सकें। इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ने रूल कर दिया है और कह दिया है कि this is not your right, you can not marry a man if you are a man. तो मैरी ईच अदर का ये कोई अधिकार नहीं है। कह रहा है ये जो जजेस है ना, ये पांच जिन्होंने ये सारा काम करके दिखाया है, कह रहा है ये जजेस जो हैं इन्होंने रीडिफाइन कर दिया है, फिर से परिभाषित कर दिया है, डेफिनेशन दे दी है उस स्कोप की यानी दायरे की, जो है ड्यूटीज़ की, कर्तव्यों की, फर्जों की, एक एससी के जज की। आई बात समझ में? सेंटेंस लंबा था लेकिन आपने ब्रेक किया। जजेस have redefined the scope, sentence इतना ही है। बीच में जो सारा लगा करके बताया गया है ये है रिलेटिव क्लोज, जो कि जजेस के बारे में एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रहा है। ये वो जजेस हैं जो कि गे और लेस्बियन शादियों के खिलाफ अपना फैसला दे चुके हैं। स्कोप का मतलब होता है दायरा, डिसाइसिवली मतलब निर्णायक तौर पे। हु आया है जजेस के लिए, जजेस के लिए, इसलिए हु की वर्ब है प्लूरल, हैव रूल्ड अगेंस्ट। ठीक है, यहाँ पे अगर एक जज होता तो यहाँ पे आ जाता हैज रूल्ड अगेंस्ट। आ रही है फुल अंडरस्टैंडिंग, समझ में आ रही है सब चीज़ें? चलो अब आएँगे इस कॉन्सेप्ट पे, पर वैसे आपको बता दें बच्चों, इस सेंटेंस में भी एक एरर है और इसके लिए तो बहुत पैनी नज़र चाहिए, मुझे पता आपकी पकड़ में नहीं आई होगी। पहले इस वट वाले कॉन्सेप्ट पे आते हैं। देखो जी, चार रिलेटिव प्रोनाउन है, हु, विच, दैट और वट, और आपको इन चारों से खेलने को मिलेगा। अच्छे से समझ लो चारों में से कौन सा कहाँ यूज़ होगा। पहले तो आपको ये समझना है रिलेटिव प्रोनाउन होता क्या है। देखो जजेस के लिए हु लगा के आपने बता दिया, वो जजेस जिन्होंने ये किया। जब भी किसी चीज़ के लिए आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन देनी है, मेरा दोस्त जो कि एक डॉक्टर है, तो जो जो कि एक डॉक्टर है में जो जो कि है ना वो रिलेटिव प्रोनाउन है। आ रही बात समझ में? यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप जो कि एक बिजनेसमैन है, तो प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप से जो बात करूँगा करूँगा, लेकिन जो कि एक बिजनेसमैन है, जो जो कि वाली बात कर रहा हूँ वो होता है रिलेटिव प्रोनाउन। तो रिलेटिव प्रोनाउन चार होते हैं जो कि की बात करते हैं, लेकिन चारों के काम अलग हैं, मतलब चारों की अलग अलग जगह बनी हुई है। और जगह कैसे बनी हुई है? जगह ये है जी, हु आएगा ऐसे ह्यूमंस के लिए जो प्रॉपर नाउन्स हैं, विच आएगा ऐसे नॉन ह्यूमंस के लिए जो प्रॉपर नाउन्स हैं। नॉन ह्यूमंस मतलब कुर्सी, मेज, घोड़ा, हाथी, इस तरह की चीज़ों के लिए विच आएगा। नॉन ह्यूमंस, प्रॉपर नाउन्स, कोई खास कुर्सी है, कोई खास बिल्डिंग है, समझ गए ना, प्रॉपर नाउन्स। That आएगा ह्यूमंस और नॉन ह्यूमंस दोनों के लिए, आदमी के लिए भी और कुर्सी के लिए भी, जो कि कॉमन है। मेरा दोस्त, अब आपका दोस्त अगर आपने नाम नहीं लिया ना, फिर दोस्त वो कोई भी हो सकता है, कॉमन नाउन बन जाएगा वो, ठीक है। तो कॉमन नाउन्स के लिए दैट लगेगा, चाहे वो आदमी हो चाहे वो नॉन ह्यूमन हो। और विच कब आएगा? जब आपको जिस चीज़ के लिए रिलेटिव प्रोनाउन लगाने को बोला गया हो वो चीज़ सेंटेंस में गायब हो। जब ना कोई आदमी हो, ना घोड़ा हो, ना कुर्सी हो, उस चीज़ को जिसको जो कि बना रहे हो जिसके लिए वो चीज़ लिखी नहीं गई है सेंटेंस में, तब आएगा विच। जैसे मैंने आपको वो बताया जो कि आप जानना चाहते थे, तो जो कि आज आप जानना चाहते थे, क्या जानना चाहते थे? मैंने आपको क्या बताया? मैंने आपको वो कहानी बताई, मैंने आपको वो फैक्ट बताया, वो बात बताई, वो स्टोरी बताई। जो चीज़ मैंने आपको बताई थी वो तो लिखी नहीं मैंने। मैंने आपको वो बताया जो कि आप जानना चाहते थे। तो क्या बताया मैंने भाई? जब मैंने कुछ बताया ही नहीं, आपको पता ही नहीं मैंने क्या बताया, ऐसे केसेस में इस्तेमाल किया जाता है विच का। देसी भाषा में आपने इनका मीनिंग सीख लिया, अब टेक्निकल लैंग्वेज में क्वेश्चंस देख लो कैसे बनेंगे। The village was destroyed by the hurricane Katrina dash had very high wind speed. Village जो है डिस्ट्रॉय हो गया था हरिकेन कतरीना के द्वारा, जो कि बहुत हाई स्पीड विंड स्पीड वाला था, या जिसकी विंड स्पीड जो है बहुत ज़्यादा हाई थी। ठीक है, जोकी वाली बात हो गई। अब जोकी किसके लिए आया? कतरीना के लिए। कतरीना एक हरिकेन है, प्रॉपर नाउन है। भाई बहुत सारे कतरीना कतरीना वतरीना जैसे हरिकेन्स आते हैं ना, हर हर एक का कुछ नाम रखते हैं अपने। तो जिस चीज़ को डिफाइन कर दिया, प्रॉपर नाउन बना दिया, उसके लिए आपको हु या विच में से एक का इस्तेमाल करना है। अब मुझे बताओ किसका इस्तेमाल करना ठीक रहेगा? कतरीना कोई इंसान तो है नहीं, नॉन ह्यूमन है, तो विच लगा दो।
है ना कितना प्यारा और आसान सा कॉन्सेप्ट, किताबों में मुश्किल लगता है, पढ़ने में बहुत आसान है। The opposition is trying, next देख लो, the opposition is trying to impeach President Trump, who which that या विच जो भी लगाओगे यहाँ पे वट लगाना है, ठीक है, विच की जगह पे वट लगाना है, ये चौथा वट है। कह रहा है कि who which that या what has been charged with sedition. Opposition try कर रही है इम्पीच करने की, कुर्सी से हटाने की प्रेसिडेंट ट्रंप को, जिनको चार्ज किया गया है, जिन पे आरोप लगाया गया है राजद्रोह का, या जो कि राजद्रोह के आरोप से चार्ज किए गए हैं। प्रेसिडेंट ट्रंप के लिए एक रिलेटिव प्रोनाउन लगाना है, ट्रंप एक ह्यूमन है और प्रॉपर नाउन है, तो यहाँ पे सिंपल सा आपको हु जो है हु का इस्तेमाल करना है, ठीक है। Most of the students who that which या what appeared in the exam are commerce graduates. ज़्यादातर वो बच्चे जो एग्जाम में अपीयर हुए वो कॉमर्स के ग्रेजुएट्स हैं, जो कि एग्जाम में अपीयर हुए। किसके लिए आया जो कि? बच्चों के लिए। कौन लड़के हैं स्टूडेंट्स? किसी स्पेशल स्टूडेंट का नाम आ रहा है क्या? नहीं आ रहा। तो मतलब एक कॉमन नाउन है। कॉमन नाउन जब आएगा तो फिर चाहे आदमी हो, चाहे घोड़ा हो, चाहे कुर्सी हो, चाहे मेज हो, आपको दैट लगाना है। बस एक और सेंटेंस देखो, I can not imagine who which that या what you are thinking. मैं सोच भी नहीं सकता, इमेजिन भी नहीं कर सकता तुम क्या सोच रहे हो। समझ पा रहे हो अपने बोलते हैं ना यार मैं तो सोच भी नहीं पा रहा हूँ तुम क्या सोच रहे हो, है ना। तुम हो सकता है बहुत अच्छा सोच रहे हो, बहुत ख़राब सोच रहे हो, तो मैं सोच भी नहीं पा रहा उस चीज़ को जो तुम सोच रहे हो, ऐसा समझ लो। अब वो चीज़ क्या है भाई साहब, वो चीज़ तो लिखी नहीं हुई यहाँ पे। I can not imagine, imagine मतलब सोचना, है ना, किसी चीज़ की परिकल्पना करना दिमाग में। जब वो चीज़ नहीं लिखी गई है तो चुपचाप वट का इस्तेमाल करना है, यही तो आपको समझा है। I can not imagine what you are thinking. Last देख लो, can you imagine the scene who which that या what Neha created at home yesterday. क्या आप उस सीन को इमेजिन कर सकते हो जिस जो नेहा ने अपने घर पे कल क्रिएट किया? सीन क्रिएट करना समझते हैं ना, माहौल बना देना, अच्छा या बुरा जो भी डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन। क्या आप इमेजिन कर सकते हो जो माहौल नेहा ने कल घर पे बनाया है, जो सीन नेहा ने क्रिएट किया? लास्ट सेंटेंस को खुद से अटेम्प्ट करेंगे। इतनी लर्निंग आपकी हो चुकी है, जो कि किसके लिए आया वो चेक कर लो, और जो चीज़ है वो किस कैटेगरी में पड़ती है, फॉल करती है, वो देख लो। सही कैटेगरी का प्रोनाउन जा करके लगा दो, सेंटेंस सही बन जाएगा। डालना कमेंट्स में, सही गलत को आपको कमेंट्स में बता देंगे। आया मज़ा? मज़ा आ गया तो लिखना कमेंट्स में सर ये क्लास हमें चाहिए। आपके प्यार से ही क्लास बनती है। जब भी मैं कोई क्लास को डिसकंटिन्यू करता हूँ आगे बनाना, तो इसका मतलब ये होता है बच्चे उस क्लास को अप्रिशिएट नहीं कर रहे हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट सेंटेंस पे, नेक्स्ट पैराग्राफ पे।
इसमें दूसरी एरर क्या है जी? दूसरी एरर ये है S C, S C, S C को कैसे लिखते हैं? एस ए। जब ए की आवाज़ आ रही है तो एस सी में एन लगाना चाहिए, एन एस सी जज। आई बात समझ में? इसीलिए अपने एन एम बी ए बोलते हैं। एम बी ए में एम की आवाज़ आ रही है ना, ए। जब ए की आवाज़ आ गई तो फिर चाहे आगे एम लगाओ, चाहे जे लगाओ, चाहे एस लगाओ, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। आप इसलिए लिखेंगे एन एस सी जज। थोड़ी सी पैनी नज़र चाहिए इस चीज़ को देखने के लिए। आर्टिकल की क्लास में आपको ए और एन के बीच का डिफरेंस सिखाया गया, ठीक है ना। ए ई आई ओ उ इसकी आवाज़ आई तो एन का इस्तेमाल करना है। यहाँ पे एस सी में ए की आवाज़ आ रही है तो एन लगाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ पे। कह रहे the past record of the court may have led one to erroneously conclude that the duties of a judge included formulating a scheme to rehabilitate bonded laborers. कह रहे जो पास्ट रिकॉर्ड है कोर्ट का, जो काम कोर्ट ने पास्ट में इतिहास में करे हैं, हो सकता है वो लीड कर जाए किसी भी आदमी को। वन मतलब कोई भी, लीड करना मतलब ले जाना। हो सकता है वो रिकॉर्ड ले जाए किसी भी आदमी को कि वो गलत तरीके से कंक्लूड कर दे, गलत तरीके से इस निष्कर्ष पे पहुंच जाए, यहाँ तक वो ले जाए, है ना। और क्या कंक्लूड कर दे कि जो फ़र्ज हैं एक जज के उसमें शामिल है ये सब सब तामझाम चीज़ें। अब कौन-कौन सी चीज़ें इंक्लूडेड हैं? फ़र्ज जो है इंक्लूड करता है इन सब चीज़ों को। पहली चीज़ है फॉर्मुलेट करना यानी बनाना एक स्कीम को, ताकि पुनर्वास किया जा सके, फिर से समाज में जोड़ा जा सके, रिहेबिलिटेट किया जा सके बॉन्डेड लेबर्स को, बंधुआ मजदूरों को। तो जज का यही काम है, कोई स्कीम बनाए और बॉन्डेड लेबरर्स को पकड़े, है ना, छुड़वाए, बचाए, समाज में उनको फिर से खड़ा करे। या फिर और, या फिर to allow menstruating women to enter a temple, कि वो अलाउ करे मेंस्ट्रुएट करती हुई वीमेन को। मेंस्ट्रुएटिंग वीमेन मतलब जो वीमेन जो है मेंस्ट्रुएशन से गुजर रही हैं, पीरियड से गुजर रही हैं, कि वो एंटर कर सके एक टेम्पल में। और कैसे? In defiance of the temple's own norms. Defiance में, अवज्ञा में, डिसओबीडियंस में, टेम्पल की खुद की नॉर्म्स के, टेम्पल के खुद के कानूनों के। तो साउथ में वो टेम्पल है, स्पेशल टेम्पल जिसकी बात कर रहा हूँ मैं, नाम लेने की ज़रूरत नहीं है यहाँ, है ना। वो टेम्पल में मेंस्ट्रुएटिंग वीमेन का जाना मना था, इनफैक्ट वीमेन का जाना ही मना था, ग्यारह बारह साल से ऊपर की वीमेन कोई भी जा ही नहीं सकती। तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला, औरतें कहीं भी जा सकती हैं। तो पास्ट रिकॉर्ड अगर आप देखेंगे तो आपको ये लगेगा सुप्रीम कोर्ट तो हमारे समाज का हीरो है, है ना, सुपरमैन है। ये बॉन्डेड लेबरर्स को छुड़वा देता है, औरतों को टेम्पल में जाने की, है ना, पूरी वो, अ, इंतजाम करता है, चाहे टेम्पल की नॉर्म्स कुछ भी बोलती हूँ, पर सुप्रीम कोर्ट बीच में आज़ादी के लिए खड़ा रहता है। तो पास्ट रिकॉर्ड जो है उसकी वर्ब होगी मे हैव लेड टू।
ड्यूटीज़ की वर्ब है इंक्लूडेड फॉर्मुलेट करना, किसी चीज़ को बनाना रिहेबिलिटेट करना, किसी चीज़ का पुनर्वास करना। डिफाइंस का मतलब होता है अवज्ञा या डिसओबीडियंस टेंपल की नॉर्म्स कुछ और कहती हैं, लेकिन आप जो है सुप्रीम कोर्ट में बैठ के उनको डिफाई कर रहे हैं, आप उन नॉर्म्स को मानने से मना कर रहे हैं। ठीक है, जब भी कोई अथॉरिटी की अपने बात नहीं मानते ना तो अपने डिफाई करते हैं अथॉरिटी के ऑर्डर को। पुलिस ने बोला है कि पाँच लोग से ज़्यादा इकट्ठे नहीं होंगे आज, जमावड़ा नहीं करेंगे, लेकिन आप पंद्रह आदमी बैठे हो पान वाले के पास तो आप पुलिस की जो नॉर्म्स हैं लोकल प्रशासन को, उनको डिफाई कर रहे हो। चलिए, डिफाई वर्ब है, डिफाइंस नाउन है, फ़र्क करना सीखा करो दोनों चीज़ों के बीच का। इसी से एक ईडियम बनती है, to fly in the face of something. इस ईडियम का मतलब होता है डिफाई करना, समझ गए ना? मतलब डिफाई जो सिंगल वर्ड है ना, इस ईडियम से इस वर्ड को आप जो है कनेक्ट करके रखें। इस ईडियम को आपको आज के क्विज में पूछा गया है। चलिए और कुछ देखने वाला है इसमें। इस सेंटेंस में एक एरर और है जो शायद आपकी पकड़ में ना आई हो। लीड टू एक ऐसा फ्रेज है अंग्रेजी में जिसमें टू के बाद में वर्ब की आईएनजी फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है। करवाए हुए ना सारे वो फ्रेजेस, फिर से मैं लिस्ट खोल देता हूँ आपके सामने, सभी फ्रेजेस पे नज़र डाल लो। अ, हम्म, लीड टू आपको इसी लिस्ट में मिलेगा, ठीक है। तो ये हमारी जो लिस्ट है, हमारी बाइबल है, हमारी कुरान है, गीता है, इस लिस्ट में टू के बाद में हमें नाउन या जिरंड का इस्तेमाल करना होता है। तीस चालीस वर्ड्स हैं इसमें, इसमें आपको लीड टू भी मिल जाएगा। लीड टू में टू के बाद प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन के बाद में वर्ब के आईएनजी फॉर्म लगाएँ, लेड टू कंक्लूडिंग आपको लिखना चाहिए। समझ में आया कॉन्सेप्ट? चलो यहीं पे क्लास को पॉज करके इन सभी पे एक नज़र डाल लो। ये लिस्ट मुझे याद है, मैंने ही बनाई है, लेकिन आपको याद आनी चाहिए पेपर के वक्त कि to, lead to, integral to, prior to, adverse to. और इसकी ट्रिक है, याद अगर ना रखे जाए, कोई कन्फ्यूजन हो, जब भी आप किसी चीज़ की तरफ लीड करेंगे तो कोई चीज़ होगी इसके आगे। Lead to success, lead to failure, linked to success, linked to failure, accustom to success, accustom to failure. कोई भी चीज़ हो सकती है नाउन, है ना। Habitual to cold, habitual to heat, looking forward to a meeting, prior to, prior to कोई भी नाउन लिख दो, prior to world war second एक नाउन है, प्रॉपर नाउन है, है ना। टेक टू द स्ट्रीट्स, इनमें हर एक फ्रेज में टू के बाद में नाउन फिट हो रहा है भाई साहब, बस यही ट्रिक है इसकी। क्योंकि इनमें टू के बाद में नाउन फिट हो रहा है, इसलिए जब वर्ब लगाते हैं तो वर्ब को भी नाउन में चेंज करना पड़ता है, इसलिए इसके आगे I N G का इस्तेमाल करते हैं। तो अगर आपसे याद रहे तो ये ट्रिक से भी आप इनको याद कर सकते हैं। चलिए बढ़े आगे।
आगे कह रहा है जी, but yesterday SC in one voice made it clear that when it comes to deal with matters pertaining to fundamental societal mores, such overreach is unwarranted. थोड़ा मुश्किल लग रहा होगा पढ़ने में, कह रहे लेकिन कल यस्टरडे सुप्रीम कोर्ट ने एक आवाज़ में, वन वॉइस में इस चीज़ को कर दिया साफ, मेड इट क्लियर, और दैट वो ये बात कि when it comes to, when it comes to मतलब जब बात हो। कह रहे सुप्रीम कोर्ट ने बोला जब बात होना डील विद करने की यानी निपटने की, उन मामलों से, उन मैटर से जो परटेन टू करते हो, रिलेटेड टू हो। परटेन टू करना यानी रिलेट टू करना, और किससे जुड़े हो, रिलेटेड किससे हो, फंडामेंटल सोसाइटल मोर से, हमारे समाज के फंडामेंटल यानी मूलभूत मोर्स। मोर्स का मतलब होता है कस्टम्स एंड रिवाज, प्रैक्टिसेस। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि जब भी कोई ऐसी बात आएगी कि समाज के रिवाजों पे किसी सवाल को सुलझाना होगा, तो इस प्रकार की जो ओवर रीच है वो अनवारंटेड होगी। मतलब कैसी भी ओवर रीच जो है, ओवर रीच क्या होती है, ज़रूरत से बढ़ जाना, ओवर रीच करना। आपको बोला था दिल्ली जाना है, आप पहुंच गए आगे दिल्ली से आगरा, ओवर रीच कर रहे हो ना, दिल्ली जाके रुक जाओ, दिल्ली तक जाना है तो। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला भाई हम भी दिल्ली तक ही जाएंगे, इस प्रकार की कोई भी ओवर रीच जो होगी वो अनवारंटेड होगी हमारी तरफ से। हम समाज के किसी भी रूटी, रूढ़ी रिवाज, रिवाज के खिलाफ जो है जाने की हिम्मत नहीं रखते हैं। ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा साफ कर दिया। एससी की वर्ब है, एससी की वर्ब है made, SC made it clear. When it comes में it verb है, सब्जेक्ट और कम्स इसकी वर्ब है। परटेन टू, रिलेट टू, किसी चीज़ से जुड़ा हुआ होना। कॉमन सी एक एरर देता है आपको एग्जामिनर परटेन टू के बाद में विद लगा के। It is related with me, it is pertain, it does, it pertains with me या परटेन्स विद that, गलत है भाई साहब। टू आएगा तो टू आएगा, फिक्स प्रीपोजिशनल फ्रेज है, याद रखना है। Relate to, pertain to. Mores मतलब कस्टम, रिवाज, प्रैक्टिसेस। ओवर रीच आपको मैंने बता दिया, जरूरत से ज़्यादा आगे बढ़ना, उसकी वर्ब है इज। अनवारंटेड मतलब जिस चीज़ को वारंट या डिमांड ना किया गया हो। अनवारंटेड का मतलब होता है अनजस्टिफाइड या नॉट, नॉट नेसेसरी। मैंने आपको कुछ कहा ही नहीं, आप उनसे ऐसे ही लड़ रहे हो, तो आपकी जो लड़ाई है वो अनवारंटेड है, अनकॉल्ड फॉर है, बेफालतू की बोलते हैं इसको। चलिए डील विद देख लेना। डील विद, डील आउट और डील इन, अंग्रेजी में तीन फ्रेजल वर्ब्स हैं। डील विद का मतलब होता है किसी से निपटना, सामना करना। डील आउट का मतलब होता है छोटे छोटे पोर्शंस में डिस्ट्रीब्यूट करना। जैसे आपको हज़ार रुपये देने हैं मैंने, आज सौ दिए, फिर दो सौ दिए, फिर पचास दिए, फिर बीस दिए, फिर पाँच सौ दिए, तो मैं अपना जो समझ गए ना लोन चुका रहा हूँ, डील आउट कर रहा हूँ आपको छोटी छोटी किस्तें, डिस्ट्रीब्यूट इन स्मॉल पोर्शंस। और डील इन का मतलब होता है जी खरीद फरोख्त करना या किसी चीज़ का व्यापार करना। We deal in kirana, And kiranas and groceries, हम किराना और ग्रोसरी का व्यापार करते हैं। My neighbour deals in software and hardware, मेरा नेबर जो है सॉफ्टवेयर हार्डवेयर खरीदता बेचता है। My uncle deals in second hand vehicles, मेरे अंकल जो हैं सेकेंड हैंड व्हीकल्स को डील इन करते हैं, उनको खरीदते बेचते हैं। फ्रेजल वर्ब है, इसको याद रखेंगे। चलो छोटा सा है लेकिन लर्निंग खूब है इसमें। और बढ़े आगे, इसमें देखने वाला कुछ और है क्या? चलो, अगर जिस बच्चे की आंख थोड़ी सी पैनी होगी उसने इसको पकड़ा होगा ज़रूर से कि sir when it comes to तो आपने अभी तो दिखाया था, व्हेन इट कम्स टू जब भी आएगा अपने बाद में नाउन या वर्ब के आईएनजी फॉर्म लेगा। तो सर अगर ऐसा है तो फिर यहाँ पे वर्ब के आईएनजी फॉर्म क्यों नहीं लगाई गई? When it comes to, when it comes to dealing with यहाँ पे होना चाहिए। छुपी हुई एरर्स हैं ये। कह रहा है judicial duty lies in deference to wishes of parliament. कह रहा है जो न्यायिक ड्यूटी है वो लाई करती है, वो बिछी हुई है, वो छुपी हुई है, आधार में लेटी हुई है, और किसके? डेफरेंस के विशेष के सामने पार्लियामेंट की। डेफरेंस का मतलब होता है रिस्पेक्ट, किसी के लिए ओबीडियंस, और किस तरह की जिससे आप डरते हो, रिस्पेक्ट कर, जिससे कोई बड़ा होता है आपके घर में, शायद वो आप जितना हेल्दी ना हो, मतलब कोई सौ साल के आपके दादाजी हैं, पचासी साल के आपके फूफा जी हैं, अब आपसे वो हेल्दी तो नहीं है, ताकतवर तो नहीं है, लेकिन फिर भी आप उनकी हर बात को मानेंगे, उनके गुस्से पे आपको डर लगेगा। तो ये आपका डेफरेंस है, रिस्पेक्ट, आउट ऑफ रिस्पेक्ट जब किसी की बात के सामने आप अपना सबमिशन देते हो, that is called your deference. इसमें ऐसा नहीं है कि सामने वाले से मैं कमज़ोर हूँ, नहीं, मेरी रिस्पेक्ट है इस सामने वाले के लिए। तो डेफरेंस वर्ड रिस्पेक्ट से जोड़ के रखें। और एक दूसरा वर्ड है डिफरेंस, इसमें I double F आता है, इसका मतलब होता है जी डिसिमिलैरिटी, दो चीज़ों के बीच की, समझ गए ना, फासला। चलिए रैप अप करेंगे सेशन को। आ, एक कॉन्सेप्ट और है ऊपर जो हमने यहाँ मिस कर दिया, फटाफट से इसको देख लो, बड़ा प्यारा कॉन्सेप्ट है। इन तीन वर्ब्स को याद रखना, मैरी, अपोज और कंप्राइज। इन तीनों वर्ब्स के बाद में कोई प्रेपोजिशन नहीं लगती, लेकिन ये तब होगा जब ये वर्ब बन के आएंगी सेंटेंस में, मेन वर्ब का काम करेंगी। अगर ये तीनों वर्ब्स वर्ब की थर्ड फॉर्म बन जाएं और सेंटेंस में मेन वर्ब की जगह पार्टिसिपल बन जाएं, पास्ट पार्टिसिपल, एडजेक्टिव, तब ये वर्ब्स जो हैं एडजेक्टिव फॉर्म में अपना अपना प्रेपोजिशन अपने साथ लेके चलती हैं। मैरिड अपने बाद में टू लेता है, अपोज भी टू लेता है और कंप्राइज भी ऑफ लेता है। अब आप बोलोगे सर इसको मुझे देसी भाषा में समझना है, तो भैया मैरी का मतलब होता है शादी करना। अगर किसी से शादी कर रहे हो मेन वर्ब मैरी लगा के, तो कोई प्रेपोजिशन नहीं लगानी। I will marry Neha, मैं नेहा से शादी करूंगा। आई बात समझ में? I will marry to Neha नहीं, I will marry Neha. लेकिन अगर मैं शादीशुदा हूँ किसी से, एडजेक्टिव की तरह मैरी वर्ब का इस्तेमाल कर रहा हूँ मैरिड लिख करके, I am married, और किससे? नेहा से, तो मुझे लिखना पड़ेगा I am married, मैं हूँ शादीशुदा, I am married, मैं हूँ शादीशुदा टू नेहा।
आई बात समझ में? Marry verb, no preposition, married adjective, जब वो शादीशुदा की बात कर रहा हो तो अपने बाद में टू। वैसे ही अपोज का मतलब होता है अपोज करना, किसी के खिलाफ होना, लेकिन जब आप खुद खिलाफ होते हैं, आई अपोज योर डिमांड्स, मैं आपकी डिमांड्स के खिलाफ हूँ, नो प्रेपोजिशन। लेकिन I am opposed, मैं खिलाफ हूँ, यहाँ तो मैं खिलाफत कर रहा हूँ, यहाँ तो मैं आपकी डिमांड के सामने अपोजिशन रख रहा हूँ, लेकिन मैं खुद ही खिलाफ हूँ, I am opposed, am opposed, तो फिर मुझे टू लगाना पड़ेगा, टू योर डिमांड्स। मीनिंग समझ पा रहे हो ना जो कहना चाह रहा हूँ उसका। कंप्राइज का मतलब होता है मिलके बनाना। दस कमरे मिलके एक रूम बनाते हैं, टेन रूम्स कंप्राइज, दस कमरे मिलके घर बनाते हैं, तो ten, ten rooms comprise this building. लेकिन कंप्राइज जब एडजेक्टिव बन के आ जाए वो अपने बाद में ऑफ लेगा, इसका मतलब होगा मिल करके बना हुआ। देखो, Neha married to Rohit, Neha is married to Rohit, to यहाँ से निकल जाएगा, यहाँ पे मैरी एक वर्ब है, नेहा ने शादी की, और टू यहाँ पे बना रहेगा क्योंकि यहाँ मैरिड एडजेक्टिव है, नेहा शादीशुदा है। आई बात स्टेट बताई गई है, अवस्था बताई गई है नेहा की। The students oppose to the decision, the students were oppose to the decision. यहाँ स्टूडेंट्स ने अपोज किया है वर्ब लगा के इस डिसीजन का, मेन वर्ब है अपोज्ड, टू को निकाल दो। लेकिन यहाँ पे स्टूडेंट्स खिलाफ हैं, they were good, they were bad, they were opposed, students were happy, students were angry. तो वर के बाद में एडजेक्टिव लग रहा है यहाँ, हैप्पी, एंग्री, अपोज्ड, है ना, खिलाफ एक एडजेक्टिव होगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म, यहाँ पे टू को निकाल दो। The house comprise of twenty rooms, घर जो है बीस जो है मतलब बीस को रखता है वो, है ना, बीस रूम से मिलके बना है, है ना, तो कंप्राइज मेन वर्ब है, मेन वर्ब के बाद में ऑफ नहीं आएगा, लेकिन house is comprised of twenty room, यहाँ पे ऑफ का इस्तेमाल बिल्कुल ठीक है, है ना, यहाँ भी टू का इस्तेमाल जो है बिल्कुल ठीक है। उस तरफ निकालना है, दूसरी तरफ जो है इस तरफ हमेशा आपको बना के रखना है। चलो इसकी एक शॉर्ट ट्रिक आपको बता देते हैं। जब ये एडजेक्टिव होगा अक्सर उससे पहले बी फैमिली की वर्ब आएगी। Is married, are married, am married, was married, were married, is opposed, were opposed, war was opposed, है ना, is comprised, was comprised. इस तरीके से आपको बी फैमिली की वर्ब जो है एडजेक्टिव वाली फॉर्म के पहले मिलेगी। चलिए अब क्विज पे आएंगे, सॉल्व करना है अपने क्विज को अपने को फटाफट से। फर्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है, सुप्रीम कोर्ट का जो रिसेंट जजमेंट है रिगार्डिंग सेम सेक्स मैरिज, वो कैसे जो है अफेक्ट करता है, how does this judgment affect the perception of its responsibility in society, समाज में सुप्रीम कोर्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटी को लेकर के। ये जजमेंट जो है सुप्रीम कोर्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटी को लेकर के क्या दिखाता है समाज में। ऑप्शंस देखते हैं। The judgment affirms the public's understandings of court's responsibility. Judgment जो है सुनिश्चित करती है, अफर्म करती है, कंफर्म करती है पब्लिक की अंडरस्टैंडिंग को, लोगों की समझ को, कोर्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को लेकर के, कोर्ट की जिम्मेदारियों को लेकर। गलत बात है, पब्लिक तो समझती है कोर्ट सुपर हीरो है, बच्चों को बचाने के लिए आगे आएगा, बंधुआ मजदूरों को छुड़ाने के लिए आगे आएगा, औरतों को मंदिरों में भेजने के लिए आगे आएगा। ऐसा नहीं है। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला? हम पब्लिक से समाज की रीतियों से नहीं लड़ेंगे। समाज में अगर दो लड़कों को शादी करने की इजाज़त नहीं है तो हम भी ऐसे काम नहीं करेंगे कि लड़कों को इजाज़त दें। तो समाज की जो अंडरस्टैंडिंग है उसको अफर्म नहीं किया, बल्कि हिला के रख दिया इस जजमेंट ने। तो समझ पाए ना मेरी बात को? अफर्म करना गलत बात होगी। The judgement has no impact, obviously गलत बात है, इंपैक्ट तो डाला ही डाला है। The judgement challenges the traditional view of the court's role in society, ये बात बिल्कुल सही है। ट्रेडिशनली जो हमने कोर्ट को सुपरमैन मान रखा था समाज में, उस व्यू को अब चैलेंज कर दिया है इस जजमेंट ने, है ना? सही लग रहा है ना ये? The passage does not provide any information, ये बात भी गलत है, इंफॉर्मेशन तो दी गई है। तो चैलेंजेस वाला सी आपका आंसर बनेगा। साथ साथ अटेम्प्ट करो, वीडियो को पॉज कर लो यहीं पे। सेकंड क्वेश्चन है आपके सामने, इस पैसेज के हिसाब से ऑथर का क्या नजरिया है सुप्रीम कोर्ट की रीसेंट डिसीजन को लेकर के से, सेम सेक्स या गे मैरिजेस पे? इन पाँचों में से ऑथर को क्या लगता है? खुद से कोशिश करना, वीडियो को पॉज करके मैं करवा रहा हूं आपको। Author supports the Supreme Court decision, support करता है। Author disagrees with Supreme Court decision और इसके स्टांस से on judicial duty being subject to parliament. Author is neutral and does not express a clear opinion. Author find Supreme Court decision in alignment with Mahatma Gandhi's principles. Author supports the Supreme Court stance on judicial duties being subject to legislature. देखो जी, अगर ये पूरा आर्टिकल आप पढ़ोगे ना, यहाँ पे ऑथर व्यंग रच रहा है, ताना मार रहा है सुप्रीम कोर्ट पे। कह रहा है जी वो सुप्रीम कोर्ट है ही नहीं आपका, ये वाला तो सुपरमैन सुप्रीम कोर्ट ये वो नहीं है। आज हमारा सुप्रीम कोर्ट कहता है कि हम तो पार्लियामेंट की विश के सामने घुटने टेकते हैं। अब ये घुटना टेकना है डेफरेंस के अंदर किसी की विश के सामने, ये जो है सुप्रीम कोर्ट पे तंज कसा गया है। आई बात समझ में? सुप्रीम कोर्ट के इस पूरे जो एपिसोड से ऑथर जो है ना डिसएग्री करता है, है ना, इस डिसीजन से, और उसके स्टांस को जो है उससे भी डिसएग्री करता है कि सुप्रीम कोर्ट कोर्ट के सामने, पार्लियामेंट के सामने घुटने टेकेगा। तो अगर आप थोड़ा बारीकी से पढ़ोगे तो ये आपको सरकास्टिक टोन में लिखा हुआ आर्टिकल दिखेगा। बी आपका आंसर बनना चाहिए, डिसएग्रीज। चलिए बढ़े आगे, थर्ड पे आओ। थर्ड में कॉलम को मैच करना है, deal with, deal in, deal out और एंटर इनटू। देखिए डील विद का मतलब होता है किसी से निपटना, तो डील विद को आप मैच करेंगे इससे टैकल से। डील इन का मतलब होता है खरीदना बेचना, इसको करेंगे बाय एंड सेल से। डील आउट का मतलब होता है बांटना छोटी छोटी किस्तों में, इसको एंटर करेंगे आप डिस्ट्रीब्यूट से। और एंटर के बाद में अगर इनटू लग जाए, इसका मतलब होता है किसी से कोई कॉन्ट्रैक्ट, रिलेशनशिप या निगोशिएशन में एंटर करना। तो get into a contract, relationship और निगोशिएशन करेंगे एंटर इनटू को। ठीक है, एंटर वाला आज करवाया नहीं, लेकिन ऑलरेडी आपको आता है।
Fly in the face of something यानी किसी की अवज्ञा करना, इसका मतलब होता है टू डिफाई समवन्स अथॉरिटी। ठीक है, किसी की अवज्ञा करके किसी की बात को डिसोबे करना। चलो पांचवा छठवां दो क्लोज टेस्ट है। ये ओवर रीच और ओवर आर्क दो वर्ड्स थे जो मैं आपको शायद करवाने भूल गया, करवा देता हूँ अभी यहाँ पे। देखिए एक वर्ड है ओवर रीच, इसका मतलब होता है ज़रूरत से आगे बढ़ जाना। कहा था आपको दिल्ली पहुँचने के लिए, आप पहुँच गए आगरा, दिल्ली से ही पचास किलोमीटर और आगे तक चले गए, ऐसा करना नहीं होता। ओवर रीच का मतलब यही होता है ज़रूरत से ज़्यादा। दूसरा वर्ड है ओवर आर्च। देखिए आर्च का मतलब होता है एक सर के ऊपर की छाँव। आपके घर के बाद जो छज्जा है ना, छज्जा जिसके नीचे आप बैठ सकते हैं, ये घर खत्म हो गया, ये छज्जा है बालकनी वाला, ये जो ऊपर बैठे ना छज्जा है, ये छज्जा आपकी आर्च है घर की। तो आर्च का मतलब क्या होता है, सर पे रखा हुआ हाथ जो आपके प्रोटेक्ट करे आपको या आपको डोमिनेट करे। ओवर आर्चिंग वो चीज़ है जो ज़रूरत से ज़्यादा आपको डोमिनेट कर रही है। बात समझे आप मेरी? मैं आपकी एक तो हेल्प करूँ तो आपके लिए दोस्त हो गया, एक दूसरा मैं आपको हेल्प करूँ और आपकी ज़िंदगी में नाक घुसाऊँ, आपको समझाने लगूँ नहीं नहीं ऐसे मत कर, ऐसे कर, अब उठ, अब सो, अब पढ़, अब उठ, ये सब काम करना है, तो आप बोलेंगे कि आप तो ओवर आर्च कर रहे हैं मेरे जीवन में, ज़रूरत से ज़्यादा डोमिनेट कर रहे हैं, ज़रूरत से ज़्यादा छज्जा बना के बैठ गए हैं। तो ओवर आर्चिंग वर्ड का मतलब होता है बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग। अब देखो इन दोनों वर्ड्स को यूज़ करना है। The CEO's dash vision for the company's future success aligns perfectly with dash mission statement. CEO का जो डैश विजन है कंपनी की फ्यूचर सक्सेस के लिए, वो बड़े अच्छे तरीके से अलाइन विद करता है, बराबर जो है परफेक्टली आता है, अलाइन विद करना या सेम लाइन में आना कंपनी की डैश मिशन स्टेटमेंट के साथ में। तो कंपनी की डोमिनेंट जो मिशन स्टेटमेंट है, मेन जो प्राइमरी मिशन स्टेटमेंट है ओवर आर्चिंग, उसके सामने विजन जो है ना ओवर रीचिंग विजन, सीईओ बहुत आगे जाने की कोशिश कर रहा है, बहुत फ्यूचर में आगे कंपनी को ग्रो करवाने की कोशिश कर रहा है। तो ओवर रीचिंग जो विजन है वो कंपनी की ओवर आर्चिंग मिशन स्टेटमेंट से बिल्कुल बराबरी फिट होता है। समझ गए ना meaning? Over reaching mission vision कौन सी हो गई, जिसमें सीईओ बहुत कुछ करने की कोशिश कर रहा है कंपनी के लिए, और ओवर आर्चिंग जो है मिशन स्टेटमेंट वो हो गई जिसमें कंपनी डोमिनेटिंग जो है उसकी समझ गए ना, जो डोमिनेट करती है जो कंपनी के मिशन को। चलिए सातवें आठवें में दो तो एरर्स मिलेंगी आपको। इस सेंटेंस में दो एरर्स हैं, एक नहीं है। Laws concerning immigration can significantly pertain with the process of marrying with a foreign national. Laws जो हैं कंसर्न करते हैं इमिग्रेशन से, वो बहुत ज़्यादा पर्टेन विद करते हैं, सिग्निफिकेंटली रिलेटेड होते हैं उस प्रोसेस से जो मैरी करने की है फॉरेन नेशनल को। इमिग्रेशन के लॉज जो है ना, आप किस आदमी से फॉरेन नेशनल से शादी कर रहे हो उस पर बहुत डिपेंड करेंगे।
भाई साहब दो एरर्स हैं, पहली है कॉमन सी एरर जिसमें पर्टेन के बाद में टू लगाना चाहिए, दूसरी है अच्छी वाली एरर, मैरी एक वर्ब है, यहाँ पे वर्ब की आईएनजी फॉर्म जीरेंट का काम कर रही है, पास्ट पार्टिसिपल नहीं है, इसलिए इसके बाद में विद या टू का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। ठीक है, मैरिंग अप जो है फॉरेन नेशनल आपको देखना चाहिए। समझ गए, यहाँ पे इसको निकाल ही देंगे, मैरी वर्ब नो प्रेपोजिशन, और यहाँ पे इसकी जगह पे टू का इस्तेमाल होगा। आठवें पे आओ, अगेन दो एरर्स हैं। Understanding the market trends is which can decisive turn decisive determine success of your investment. Understand करना जो है स्टॉक मार्केट्स को, ये वही चीज़ है जो डिसाइसिवली डिटरमिन करेगी, निर्णायक तौर पर निर्धारित करेगी आपकी सक्सेस को इन्वेस्टमेंट्स की। देखो पहली जो एरर है वो ये है कि डिसाइसिवली डिटरमिन लिखना चाहिए, डिटरमिन वर्ब के लिए एक एडवर्ब चाहिए। डिसाइसिव तो एक एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव कैसे वर्ब को मॉडिफाई करेगा? एडवर्ब ऑफ मैनर चाहिए, है ना। तो इन अ डिसाइसिव मैनर लिखें या फिर इसकी जगह लिखें डिसाइसिवली, एल वाई का इस्तेमाल यहाँ पे होना चाहिए। दूसरी एरर क्या है, यहाँ पे विच रिलेटिव प्रोनाउन लगाया लेकिन एंटीसीडेंट तो कोई है नहीं। जब कोई एंटीसीडेंट ही ना हो, विच से पहले ही जा रहा है, कोई नाउन तो है नहीं, नो एंटीसीडेंट, तो यहाँ लगाएंगे व्हाट। ठीक है, is what can decisively determine your investments. दो एरर्स थी इसमें भी। नौवें में सेंटेंस में आपसे टोन पूछी गई है आर्टिकल की। देखो टोन सपोर्टिव भी नहीं है, क्रिटिकल और डिसअप्रूविंग बिल्कुल है, क्रिटिकल हो रहा है, डिसअप्रूव कर रहा है सुप्रीम कोर्ट के स्टैंड को। न्यूट्रल तो बिल्कुल भी नहीं है, न्यूट्रल तो हो ही नहीं सकती, है ना। और एंथुजियास्टिक और ऑप्टिमिस्टिक होने का मतलब ही नहीं है। तंज कस रहा है, व्यंग कर रहा है, क्रिटिकल है, डिसअप्रूव कर रहा है सुप्रीम कोर्ट के एक्शंस को। दसवां सेंटेंस इंग्लिश में लिखना है। ये आर्टिकल जजेस को उनके पारंपरिक या ट्रेडिशनल फ़र्ज़ों या ड्यूटीज़ को ना पूरा करने और पार्लियामेंट की मनमानियों, मनमानियों के लिए होता है विम, के सामने झुकने के लिए क्रिटिसाइज करता है। झुकने के लिए बोलते हैं डिफर टू करना, किसी के सामने सबमिशन करना। इस सेंटेंस को आपको इंग्लिश में लिखना है, सब लोग ट्राई करेंगे। दसवां आपको खुद करना है। आ, इसका आंसर मैं डाल देता हूँ कमेंट सेक्शन में। भाई मेरा जो इंग्लिश में लिखूंगा मैं वहाँ डाल देता हूँ, मेरे वाले से मैच करके आप अपना वाला भी ज़रूर से डालें। अपना स्कोर बताना, आउट ऑफ टेन कितना मिला आपको स्कोर। क्लास बहुत मेहनत से बनी होगी, आपने देखा है। आ, समझ में नहीं आ रहा तो मैं आपको बता देता हूँ, it takes four to five hours to prepare these kind जो है काइंड ऑफ क्लासेस। अच्छे से आर्टिकल का चुनाव करते हैं, फिर उसमें अच्छी अच्छी Vocab डालते हैं, जानबूझ करके गलतियाँ करते हैं ताकि वो गलतियाँ आप पकड़ सकें। Grammar कॉन्सेप्ट्स को ऐड करते हैं, फिर क्वेश्चंस बनते हैं ताकि आप प्रैक्टिस कर सको। आपका प्यार इस क्लास को जितनी रीच दिलवाएगा उतना ही तेज़ी से इस क्लास को पब्लिश करूंगा मैं। रेगुलर एडिटोरियल की जगह जब जिस दिन भी होगी ये क्लास आपको मिल जाएगी। अंटिल then next class में मुलाकात कर लेंगे आपसे। Signing out.